रामपूर में उप्चुनाव हैं और जहां पर चुनाव हो वहां पर एवित्पी गंगा का ट्रेक्टर ना पहुंचे ऐसा कैसे हो सकता है तो एविपी की टीम इस वक्त पहुंच चुकी है नवाबी धरोहर नवाबों के शहर रामपूर में जहां से वीजेटी के प्रत्याशी है आतास सकसेना जिसे यहां के लोग कहते हैं हनी वहिया और सपा के प्रत्याशी है आसिम राजा दोनों के बीच टकर है लेकिन 5 दिसंब अज पहली बार ऐसी उम्मी जगी है कि यहां से भाज़पा जी सकती है और इसको एक मात्र कारण है अकाश वेया की मेहनत अकाश वेया ने जिस तरह के से मेहनत करी है रामपूर में भाजपा को आज इस मुकाम पर लेकर आए हैं कि भाजपा आज जीत के मुकाम पर पहुच चुकी है आज उनके मुकाबले में प्रतिनीधी खड़ा नहीं हो पाया है समाजवादी पार्टी की तरफ से और आप लगातार देख रहा है जिस तरीके से समाजवादी के लोग पार्टी से जोड़ना हैं हमारे ये शेश्वी मुक्य मंतरी शीरी योगी आदित्यनाज जी के कारियों को देखकर मारे देश के परधान मंतरी जी की नीतियों को देखकर आज हर वर्क अव्यक्ति चाहे मुसलिम हो सिख हो हर व्यक्ति आज भाचपा से जोड़ने के लिए जब निकलती है रात को घर से बार तो सुरक्षित महसूस करती है मूर्ढ़न की जोगों का किस तुरफ है इतने सालों में तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि यहाँ से इतिहास बदलाओ के तरह क्या है हमारे देश के प्रधान मंत्री निरेंद मोदी बहुत अच्छा काम कर रहा अब ही इतने सालों में ने देखा बदलाओ तो यहाँ पर दस बार आजम खाम विदायक रहें, उन्होंने भी अच्छा काम करा लेकिन इस बार बदलाव चाहते हैं. बदलाव भी चाहते हैं, हनी भाईया का बेटिक बहुत ही अच्छा है और उनसे बहुत उम्मीद हैं, रामपुर। बदलाव वाईया की तो अच्छा इने भी मौका देना चाहिके हैं, मेरी समझते हैं और बाकी देखिए अपने तो अपना हैंगा। बदलाव भी जनता पालटी आए लेकिन कुछ प्राप्लम हमारी है वो सौल होनी चाहिए। तो सोड़ी तो यही रोटकी है हमारी प्रॉब्लम है हमने बहुत कोशिच कर लिये लेकिन नहीं हो पाया हमारा काम चार पास साल हो अब हम भागते हुए हम लोगों को भाजपा निकलेगी? पूरी उमीद है उमीद है नहीं उमीद कैसे? नहीं अब बतलब है आपके उमीद पूरी पकी है जबार यह है बीजे पी आए और अच्छे से काम करें इस कालोनी की सड़क बन जाए क्योंकि सड़क को लेके हम लोगों बहुत परिशाल है पानी बर जाता है पानी बर परिबरतन का है हमारा बाच्पा को लाना है प्रतिदिद करने वाला हमारा कोई नहीं है अगर हम समाजवादी वालगवाट जाते हैं किसी काम के लिए तो लोग कहते हैं हम मारे पास कोई दागत नहींników हम किसका काम करा है मैं देखिए जो हमारी रोलिंग पार्टी है मैं रोलिंग पार्टी के साथ मैं पहले भी रहा हूँ और आज भी नूँ विकास तो होई नहीं है इन 10 सालों 15 सालों कोई विकास नहीं होगा इस बार क्या मूड है इस बार वही मूड है जो सरकार विकास करेगी देखे रामपूर सीट के अगर राज़ितिक समी करनों और इतिहास को आप समझेंगे तो काफी ज्यादा रोचक हैं बीजेपी की जो प्रत्याशी आकार सकसेना वो शिव बहादूर सकसेना के बेटे हैं और दूसरी तरफ जो सपा के प्रत्याशी हैं आसिम राजा अगर हम उनका जिकर करते हैं तो आजम खां के काफी करीबी माने जाते हैं आसिम राजा अगरेने से किसी को रोजगार नहीं मिलता है या पार्क बने से या मतलब कोई भी त्रामपुर के लोग हरवार बदलाब चाहते हैं और चाहते हैं कि जिए लुगा जाए तक मेरा मानना है होना चाहिए सबकाइब बना लिया बदलाव की बायार बहरी एग्जेक्टली रिदम भी यह है कि अब हमें कुछ ऐसा चाहिए स्ट्रव ने तरो कुछल चल रहा है तौप पर बैठे हुए मेरेजमेंट का हम चाहते हैं उनी के नीचे यहां आजम खाए लेक्शन लड़ते हैं यहां पर अगलेश यहां कि मुझस वोट नहीं पड़ते ना ही यासिम साब के मुझस पड़ेंगे यहां आजम खाय के मुझस वोट पड़ेंगे पस यही वजा है बागी कुछ नहीं है लेकिन अगर चाहते तो रामपुर गंदर बहुत कुछ कर सकते हैं जुआ रहा है किसके तरफ है मूदानी कफ़ार बदला चाहते हैं पर काम कितना हुआ है कम से कम 80 ऐटी परसंट श्म होगा एक किसने कर वाया 30% करवा है आजम खाना 50% करवा है बीजेपी सरकार में सरकार बीजेपी की बड़ी भी है इतो उप्चरा हुए इस पर बीजेपी जीतनी ही चाहिए लेकिन अभी तक तो आजम खान थे दस बार से आपर विधायक मुझे लगता है और लोगों के खयाल भी आजाद है लोग कह रहे हैं कि वोट तो केवल काम पर ही देंगे नाम पर या चेहरे पर नहीं लेकिन सतर साल से जो इतिहास रहा है किसी गयर मुस्लिम को यहां से विधायक चुना नहीं गया क्या इस बार वो इतिहास बदल पाएगा ये तो आठ दिसंबर को पता चलेगा जब नतीजे आएंगे लेकिन विलाल आपको मैंपुरी की किश्नी सीख पर लिये चलते हैं जहां पर मेरी सहयोगी गुंजन मोजूद है वो आपको बताएंगी कि वहां पर क्या है जनता का मूद चलिए समस्कार यूपी का मूद आप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ गुंजन ट्राक्टर की सवारी पहुँच चुकी है मैंपुरी की किश्नी विधान सबा सीख पर यहां की जनता के मूद को समझने के लिए यह वो विधान सबा सीख है जहां पर 27 साल से समाजवादी पार्टी ही जीत दर्श करती आ रही है लेकिन लोग सबा उप्चुनाव से पहले यहां की जनता का मूद क्या बन रहा है चलिए चलते हैं लोगों के बीच इनके मुद्धों को समझेंगे और जानेंगे मैंपुरी का मूड क्या है मैंपुरी का मूड सबा कई पक्ष में जाएगा ऐसे क्यों? नेता जी की बज़े से मुलाइम सिंग की बज़े मैंपुरी में उप्चुनावे न मैंपुरी में साइकल सपा चल रही है सपा दोड़ेगी? सपा दोड़ेगी बज़े क्या है? बज़े कि आप दिंपल आई जीए गई और करीब करीब आएक लाग बोल्टों से जीतेंगा मैंपुरी में क्या होने है अब देखा तो नो हमारी समझ में चक्कर लड़ाई है बरोद होगी और भाइबी इत्यासिक जीत होगी डिंपल वावी की ऐसे क्यों? ऐसे ही है बस हवा है यह बिलकुल यह हवा समाजवादी पाटी की चली आ रही है यह रहेगी यह बस और कोई ने रहा है यहा तो हमेसा सपाग का ही रहा हाँ जो भी कार अभी तक कराए वो सपागी कराए और बाकी लोग इनका इतना कारका निकल गया उनकोई काम तो कराया नहीं आप देख रहे हैं यहां सुधार तक बेरुजारी बिशे समस्या है अगले से आदव जी के दिल में नेता जी बसे हुए हैं उनमें बहुत सुधार है नेता जी की जो भी एक्टिविटी थी उनके अंदर सारी देखने को मिली है और नेता जी की भली मात हम लोग उनको देखेंगे और नेता जी के पत पे चलेंगे और उनसे बहुत सारी उम्मीद है वो ही हम लोगों को आगे ले जाने का कार करेंगे श्वार नेता जी की जीत होगी डिमपल जी की नेता जी हमेसा यह आत्यासक जीत रही बोई जीतेंगे उनके लाबा या कोई सिट नहीं निकलेगी लॉटल लॉस हुआ है एक ये नाली है जिससे सिचाई होती है इसकी भी सफाई नहीं उसके बाद बिजली सड़क कोई भी ना मरमत करा पाई ये सरकार मैंपूरी के किषनी सीट की जनता के मिजास को हम लगातार समझने की कोशिश कर रहे हैं साथी साथ इनके मुद्दों को भी जान रहे हैं तो तूटी सड़क, बिजली ना होना और खाद ना मिलना यहां की बड़ी समस्याय नजर आती हैं लेकिन अगर यहां के समीकरणों को भी देखें तो यादव और शाक्या वोट बैंक चलिए कुछ और लोगों से बात करते हैं उनके मुद्दों को जानने की कोशिश करते हैं क्या आकर लोगों के जहन में चल के आ रहा है समाजवादी पार्टी ने जो पूरे उत्तर प्रदेश में गुंडे फ़लाई थी और मैनपुरी को अपना गड़ बताती है अब गड़ में सिर्फ घर से ही प्रतियासी मिलता क्या तो मैनपुरी की जनता इभी जान चुकी तुम घर का ही विकास करोगे तो इसलिए बनता जनता बदलाव लाएगी लोग सवा में भाई रगुरासीन साग जी बिजए होंगे तो लाग बहुत प्रतियासी मिलता है बदलाव हंडेट परसेंट बदलाव जी किसनी की जनता पूरे मैनपुरी की जनता सिर्फ बदलाव चाती है बदलाव होके रहेगा बजए क्या इसकी बजए यही है कि गुंडाराज खतम हो रहा है परवारबाद खतम हो रहा है धीरे धीरे करके सब कुछ बस जंता बाजपा कुछ आ रही है बाजपा आएगी हमारे यहां से भी सीट भाजपा की ही निकलेगी भाई रगुरा सिंसाख की जीतेंगे बिजय उन्हीं की होगी बज़े क्या है इसकी बज़े यह है गुंडा राद जो है सब पुरे पुर्देश में फैला रखा था इनोंने तो सब जगे से तो यह हारे ही है अब यहां की सीट बची है वो भी हमारी भाजपा ही जीतेगी बीजे पी को जिताना है कमल खिलाना है साइकल नहीं दोडाना है बिल्कुल नहीं दोडानी है बस बीजे पी का कमल खिलाना है इस बार BJP को चांस जाना अच्छी है शराव होगा तो BJP जीतेगी इस बार पॉच्छा क्या है इसकी एक बाव दाव BJP ने काम किया है ना कैसारे काम की एक बाव दाव पहली बाद तो यह गरीबों को रासन देना यह किसी ने आज तक सोचा मैंनपुरी का मोड क्या लग रहा है मैंनपुरी की बाद BJP में जाएगी इस वक्त मैंनपुरी का मोड डिम्पल जीतेगी वाज जब चल रहे हैं अब तक सभा में थे तो मन कैसे बदला अब मन बन दियो कार रहा हूंने की देगर आक के एसा लग रहा है कि इस वार जो ने बिलकुल काटे की टकर होगी हार जीत का अंतर बहुती कम रहेगा ऐसा क्यों लग रहा है नेता जी के जाने के बाद क्या ये वज़े है या कोई और वजे किष्णी के मैंन्पुरी सीट की जनता के मिजास को हमने समझा साती साथ यहां की जनता के मुद्दे क्या है वो हमने जानने की कोशिश की यह वो सीट है जहां पर मोदी लहर में भारतिय जनता पाटी जीत नहीं दर्श कर पाई थी अब देखने वाली बात ये होगी कि आखिर यहां की जनता किसको चुनती है चलिए अब आपको लिए चलते हैं खत्वाली के बाजार जहां पर मेरी सयोगी सिलता मौझूद है वो आपको बताएंगी कि खत्वाली का मूर क्या केता है नमस्कार मैं सने लता एबीपी गंगा की टीम आपको ची एक हताली कस्वे में बुआडा रोड कहा जाता है और विक्रम सिंग सैनी के दंगो के मामले में पुराने मामले में जेल होने के बाद ये सीच खाली हुई है उप्चुनाओ होने वाला है राजनीती का अखाड़ा बना हुआ है जनता का मूट क्या है चलिए जानते है हमारे गामालोगों विदाय कजी सुनता है नहीं आप नहीं सुनता विक्रम सिंग था आज तक बहांजी में आज तक उना कुछ निकरा दुबारे जीती भी गया हो विक्रम सिंग अब फेर वो दुबारे घरवाल लड़ी तो उसा जिताना काला लाब हो उसका लोनी वाले आएंगे देखने के लिए लोनी वाले नहीं आएंगे तो जब पता तो लगेगा उसको उसको पदल देंगे तुरंती यह है डेमाक्रसी यह लोग तेंट रहे चाचा क्या नाम है आपका मदन फाल आपका नाम मदन है और मैदान में भी मदन है और सामने सैनी है आपको कौन सही लग रहा है जेखो टो विटाए विजेपी अ कि sem चीज ऐसी है आज तक कोई बिक्री के लिए जारी उसका रेड़ निश्चित हो जाता है हमारा गन्ना जारा आज तक रेड़ निश्चित क्यों नहीं हुआ हम फ्री में डाल रहे हैं अब हमें मिल मालिक चाहिए 10 रूपे जोशे 20 रूपे जो कौन से हमें योगी सरकार सो रही ह Arbeit अगर कर दिया कि ज्यादातर रोश लोगों में बज़्चा को लेकर हैाश बाजबा की खामे के विझे से इसलिए लोग ज्यादार अस frustrated अपसंद कौण सा प्यक्तर काम करेगा आपके यह तो अपने मां संबान के लिए वाकि काम आम तो इनके ऐसे कभी पहले नहीं हुए और ना अब होंगे मैं तो भाजपा का हूँ, किलियर, हाँ, मैं तो भाजपा का हूँ मुजफर नगर में आने वाली खतौली विदान सभा सीट को आप देखें तो जाती समीकरन कुछ ऐसा है, जाट, गुजर, मुसलिम इस समीकरन पर काम किया जाता है या फिर बनिया, सैनी और दलितों को साथ लेकर के चला जाता है वैसे कोई भी इस सीट पर लगातार कबजा नहीं करती आई है इस सीट ने सबको मौका दिया है देखना ये होगा कि रालोद की कोशिश है 2012 वाली जीत को जीतना जो कि समीकरन बैठा था, जाट, गुजर, मुसलिम के हिसाब से या फिर बीजेपी अपने समीकरन के साथ आगे बढ़ जाएगी नणका चला जी, दवाग है अच्छा, मतलब बीजेपी से खुश नहीं है इस वज़े से या अपने जाट विरादरी से नहीं, खुश नहीं है, मेरी कोई जाट विरादनी में, त्यागी हूँ भी रादरी से और जो है सब नणके पूट देरे एक पाद अच्छा, आपके साथ वाले भी साब, बहुत भारी मतों सा नहीं है, त्यागी लोग थोड़ा बीजेपी से नाराज चल रहे हैं, सही है, क्या, ये सी ये भी सच है, नाराज तो समय है, किसी की सुनी ने रहे, खताली, खताली का रण हो चुका है, दिल्चास, कस्बे में ख आरे करता काया, मतलला जैसे नहीं आ रहे है हम किसको देंगे किसको नहीं थेंगे, ऐसे हम पहले किसी को बतते हैं किसको आँगा, हमें सब कही अच्छा लगा, अपने टेंपे भी साब से अपने सापने साङ्चा है, नलका हो जा कमल हो चाहात हो जा कोई हो लूट सबने मचाई पूरी बस लिछला भी ठीक था आने वाले को देखते हैं कैसे निकलेंगे बदलाव तो होना चाहिए तो देने का मौका किसको मिलेगा पांच तारिक को जब उपचुना हो यह तो उपचुना हो तो बीजी भी पांच तारिक को क्या मूड बनाई है अभी पतानी कुस्त चाहिए देके चुनाओ मतलब ABP गंगा और इन तीन सीटों पर उपचुनाओ की जंग हो चुकी है दिल्चस्प लेकिन इसका सियासी समीकरन क्या कहता है चलिए लिए चलते हैं आपको स्टूडियो और समझने की क पुशिश करते हैं तो किशनी की जनता महंगाई के मुद्दे को बड़ा बता रही है इसी के साथ ही गाउं को पक्की सड़कों की दरकार है रोजगार भी यहाँ पर एक बड़ा मुद्दा है यह वो तमाम मुद्दे हैं जिन पर लोगों का मूड बन और बिगड रहा है इसके बाद अब बात होगी खतौली विधानसभा उप्चुनाब की खतौली के ग्रामीन इलाकों को विकास की दरकार है कानुन व्यवस्था भी यहाँ पर एक बड़ा मुद्दा है और सड़कों की खस्ता हाल पर लोग नारास है यह वो तमाम मुद्दे हैं जिन पर इस बार जनता का मूड बन रहा है और बिगड रहा है उत्तर प्रदेश में एक लोगसभा सीट और दो विधानसभा सीट पर चुनाब है चुनाब का वक्त धीरे धीरे नजबीक आ रहा है और ABP गंगा की टीम मैंपूरी संसद्यक्षेत्र, रामपूर और खतोली विधानसभाक्षेत्र के अलग-अलग जबहों पर पहुंच रही है गाओं गाओं गली-गली हम लोगों से बात कर रहे हैं ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी